नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर अपने Dr V Kumar चैनल में। दोस्तों आज हम बहुत जेनरिक बात पर डिस्कशन करने वाले हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुहा। लोगों को मुहा की बहुत दिक्कतें होती हैं। आए दिन लोगों को अक्सर बोलते हैं जूठा ना खाएं, इनका उनका जूठा खा लिए इससे हो गया मुहा, ये सब। देखिए इसका मेन कारण क्या होता है वो हम आप लोगों को समझाने वाले हैं। मेन कारण ये होता है इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन, जो इंटेस्टाइन मतलब आंतों की समस्या। जब दोस्तों हम किसी भी अपचय वाली चीज़ें खा लेते हैं, जो डाइजेस्टिव सिस्टम आपका जो मशीनें मान लो हैं अंदर के पुर्जे, वो जब किसी चीज़ को पचा नहीं पाती हैं तो वो जब पचता नहीं है तब दिक्कतें आ जाती हैं, तब ये मुँहा के कारण होता है। तो दोस्तों इस तरीके की जो समस्याएं आती हैं वो आंतों से बहुत ज़्यादा जल्दी आती हैं। दोस्तों जब आंतों में गैस बनती है, आप कुछ खा नहीं रहे, टाइम पे खाना नहीं खा रहे हैं, या आप बिल्कुल ऑयली खा लिए आप, या जो डाइजेस्टिव सिस्टम आप कवर नहीं कर पा रहे हो, आप ज़्यादा ओवर कर लिए, या खा के तुरंत सो गए, पचा नहीं, खाना नहीं पचता है, तो आंतों में दिक्कत आ जाती है। जैसे कहते हैं आंतों की गर्मी या आंतों का बुखार। जब आंतों में गर्मी होती है तो वो मुंह के ही रास्ते से तो निकल रही है, ठीक है। फिर क्या होता है, जो आंतों की गर्मी होती है वो हमारी ये बहुत लाइट स्किन होती है, बहुत मतलब पतली होती है, तो यहाँ आके वो छाले पड़ जाते हैं मुंह में, जबान में छाले पड़ जाते हैं। जब पेट आपका ख़राब होता है तब ये दिक्कतें आती हैं। इसका उपाय बता देते हैं। बहुत से लोग, अधिकतर 90% पीपल्स जानते हैं कि Bicasule वगैरह खा लेते हैं घर में, गाँव में, तो उससे सही हो जाता है। बात बिल्कुल परफेक्ट है, बी कॉम्प्लेक्स होता है वो, उससे खाने से फ़ायदा हो जाता है। उसमें भी बहुत से ऐसे तत्व होते हैं जो पेट को हमारे सही कर देते हैं और वो मुँहा सही हो जाता है। जूठा खाना वैसे तो हम नहीं अलाउ करते हैं, ये सब गलत ही तरीका है, क्योंकि इन्फेक्टेड हो सकता है नेक्स्ट पर्सन को कोई ऐसी इन्फेक्शन वाली दिक्कत हो। बाकी उससे ये मुहा होना अलग बात है। बात क्या होती है, आप जैसे वो खाते हैं कुछ वो पचा नहीं तब मुहा हो जाता है, तो उसकी जगह पे बी कॉम्प्लेक्स खा लेते हैं। अगर आप नहीं भी खा रहे हैं तो आप गुनगुना पानी लीजिए, मेट्रोजिल वगैरह होती हैं, लूज मोशन के लिए लोग यूज़ करते हैं। लेकिन जब आते हैं आपके इंटेस्टाइन सही हो जाएंगे, परफेक्ट आपका डाइजेस्टिव सिस्टम हो जाएगा, गुनगुना पानी लेंगे, ये सब होगा। पेट जब सही हो जाता है तभी मुहा सही होता है। कुछ लोगों को बहुत से दिन से, लॉन्ग टाइम से मुहा चला आ रहा है, महीनों से, सालों से बोलते हैं। बहुत से पेशेंट आते हैं, भैया हमें सालों भर से मुहा है डॉक्टर साहब। तो उसमें क्या होता है, वो लोग खाली पेट चाय पी लेते हैं या ऐसी चीज़ खाते हैं जो नुकसान करती है, ऑयली खा लेते हैं, तो मुहा सही नहीं होता है। जब आपका डाइजेशन सही नहीं होगा तो आपका मुहा भी सही नहीं होगा। तो सबसे पहले मुँह के लिए ज़रूरी होता है डाइजेस्टिव सिस्टम को मेंटेन करना। उसके लिए आप टाइमली सुबह सादा नाश्ता लें, हल्का लें, गुनगुना पानी लें, इससे पेट भी साफ रहेगा, गैस नहीं बनेगी, मुहा नहीं होगा। जब आपकी आंतें सही रहेंगी तो मुहा नहीं होता है। बाकी बी कॉम्प्लेक्स वगैरह, ओरा सॉइल वगैरह आता है जो लगा लें, बिल्कुल परफेक्ट हो जाते हैं। घरेलू नुस्खे भी हमने आपको बताया, गुनगुना पानी लीजिए, इससे सही हो जाता है। बाकी दोस्तों इस तरीके का कोई दिक्कत है आप कमेंट करके ज़रूर पूछिए, हम तुरंत रिप्लाई करेंगे। और वीडियो पर नए हैं प्लीज़ यार सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you दोस्तों।